नमस्कार, स्वागत है आपका। अगर शरीर में वात, पित्त, कफ सही हो तो सेहत में कोई समस्या नहीं होती है। इन्हें सही रखने के लिए हम बहुत ही आसान तरीका आपको बता रहे हैं। इसमें से कोई ज़्यादा खर्च भी नहीं है और शहर हो चाहे गांव हो, सबको बहुत आसानी से मिल भी जाएगा। आज हम बात करने वाले हैं बेल पत्ता के बारे में। इसे अगर आप सही तरीके से रोज़ एक कप ले लें तो आपको बहुत ही आराम मिलेगा। शरीर साफ अच्छे से होगा तो भोजन का पाचन अच्छे से होगा और दिमाग एकदम रिलैक्स रहेगा। अगर दिमाग में शांति हो, चिंता ना हो तो सेहत की आधी से ज़्यादा समस्याएं ऐसे ही ठीक हो जाती हैं। अगर बीपी बढ़ने की समस्या हो, अगर दिमाग में अश्लील विचार आते हैं, उसकी वजह से शरीर कमज़ोर हो गया हो तो बेल पत्ता को आप ऐसे भी तीन पत्ता सुबह खा सकते हैं। आप इसका शरबत भी बना सकते हैं। ये शरबत बनाने के लिए हमने बेलपत्र लिए हैं। ये बेलपत्र को हम तोड़ के अच्छे से धो के रख लेते हैं। ये दस से बारह दिन तक फ्रिज में बहुत अच्छे से रहता है। ये हमने पुदीना लिए हैं, ये मिश्री लिए हैं, ये काली मिर्च लिए हैं। काली मिर्च कफ को मारता है, अब बेल पत्ता पित्त को मारता है। ये पुदीना है तो ऐसे भी गर्मी दूर करता है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा पुदीना और थोड़ा काली मिर्च और ये मिश्री। यदि आपके पास मिश्री नहीं है तो शक्कर भी डाल सकते हैं। और बेल पत्ते की पत्ती अच्छे से हमने तोड़ लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा पानी। पानी डाल के हम अच्छे से इसे पीस लेंगे। यदि बेलपत्र की पत्ती मुलायम होती हैं तो ऐसे ही चबाकर खा सकते हैं। ये हमने हमारा जूस पिस गया है। अब हम इसे अच्छे से छान लेंगे। अब इसे हमें एक से दो गिलास पानी में मिक्स कर सकते हैं और पी सकते हैं। ये बहुत ही आसान तरीके से जल्दी बन जाता है और बहुत ही फ़ायदेमंद ये होता है। अगर जी मिचलाता रहता है, उल्टी जैसे महसूस होता है, खट्टी डकारें आती हैं, बुखार बना रहता है तो आप ये शरबत ज़रूर पिएं। अगर शरीर में बहुत गर्मी के कारण कील मुहासे हो गए हैं, उससे भी आपको आराम मिलेगा। आजकल लोग रात भर जागते रहते हैं, सबके अलग अलग कारण हैं। किसी को काम की वजह से जागना पड़ता है, कोई ऐसे ही जागते रहते हैं तो रात में जागने की वजह से भी शरीर में गर्मी बहुत बन जाती है। बहुत ज़्यादा गर्मी के कारण बाल झड़ने लगते हैं, त्वचा की परेशानियां हो जाती हैं। तो जब शरीर में कभी-कभी बहुत पित्त बढ़ जाता है तो इसी कारण से भी ये परेशानियां होती हैं। ज़रूर आप बेलपत्र का प्रयोग कीजिए, आपको ये बेलपत्र बहुत फ़ायदा करेगा। आप बनाकर पिए और अपना अनुभव कमेंट करके हमें बताइए कैसे लगा हमारा वीडियो आपको। आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करें, शेयर करें, Prabha ki Rasoi को सब्सक्राइब करें।
वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।